टेस्ट रेशियो बोलो, जो भी। मैंने आपको पहले भी जब हम डिस्कस कर रहे थे फॉर्मूला ऑफ करंट रेशियो, तो current asset upon current liability और सारे करंट एसेट करंट लायबिलिटी लिखे हुए थे, आपने देखा था वो। उसमें मैंने क्लियर लिखा था कि करंट एसेट के अंदर जो इन्वेंट्रीज है और जो प्रीपेड एक्सपेंस है उसको हटा दो तो वो बन जाएगा क्विक एसेट, और करंट लायबिलिटी तो सेम ही है, नो चेंज। तो यहाँ पे मैं एक सम ले रही हूँ छोटा सा, स्टार्ट कर रहे हैं सम से ताकि हमें, हम आइडेंटिफाई कर पाएँ कि क्विक एसेट में क्या लेना है, करंट लायबिलिटी में क्या लेना है, ठीक है। अगर हमें करंट रेशियो निकालनी हो, दीज ये दो अवेलेबल हैं, करंट एसेट्स भी अवेलेबल हैं, करंट लायबिलिटी भी अवेलेबल है, तो बहुत बढ़िया है। सबको टोटल कर दो यहाँ पे, सबको टोटल कर दो यहाँ पे, डिवाइड कर दो, हो गया करंट रेशियो। लेकिन अगर मुझे क्विक एसेट निकालनी है तो मुझे क्या नहीं लेना है, मुझे इन्वेंट्रीज नहीं लेना है, मुझे इन्वेंट्रीज नहीं लेना है, मुझे प्रीपेड एक्सपेंस नहीं लेना है। बाई चांस यहाँ पे प्रीपेड एक्सपेंस है भी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा क्विक एसेट कितना होगा, क्विक और लिक्विड बोलते हैं, एसिड रेशियो नहीं, एसिड एसेट नहीं बोलते हैं, ध्यान रखना। माना या तीन नाम हैं आपके, लिक्विड है, क्विक है, एसिड है, लेकिन एसिड एसेट नहीं होता, लिक्विड एसेट होता है, क्विक एसेट होता है, वो ध्यान रखना, ठीक है। सो क्विक एसेट यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं, क्या कैश एंड कैश इक्विवेलेंट आता है? यस, टेक दिस। चलिए नेक्स्ट, डेटर्स आते हैं, yes, take this. Then bills receivable आते हैं, yes, take this also. Then marketable security, yes, 15,000, this also. हाँ, इन्वेंट्री नहीं आता है तो वो मुझे नहीं लेना है। ये क्विक एसेट्स हो गए, इसका टोटल देख लेते हैं। Five plus twenty nine thirty four, thirty four plus five thirty nine, thirty nine plus fifteen, calculate fifty four thousand, है ना। चलो लाइबिलिटी देख लेते हैं, लाइबिलिटी में क्या चीज़ आती है क्या नहीं आती है, यहाँ देख लो। लाइबिलिटी क्रेडिटर्स हैं, यस। बिल्स पेएबल हैं, यस। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है, yes. Provision for expenses, yes. तो यहाँ पे ये सारे ही आ रहे हैं। सो मेरा current liabilities is equal to 25,000 plus 16,000 plus 8,000 plus 5,000। चलिए कैलकुलेट करें, 25 plus 16 41, correct. 41 plus 8, 49, 49 plus 5, 54,000। अरे ये तो इक्वल आ गया, वेरी गुड, अच्छा है ना हमारे लिए तो। सो, हमारा आंसर क्या होगा रेशियो का? 54,000, 54,000 डिवाइडेड बाय 54,000, तो मतलब इसको कट, इसको कट, वन इज टू वन, तो मेरा आंसर है वन इज टू वन, आ गया ना। अच्छा, ideal ratio, ideal ratio for quick is one is to one. ये क्विक की आइडल रेशियो मतलब कंपनी आइडली, आइडल रेशियो पे चल रही है। करंट की आइडल रेशियो क्या है? करंट रेशियो की आइडल रेशियो क्या है? दैट इज टू इज टू वन। ध्यान रखना है, ये क्विक रेशियो की है और करंट रेशियो की है two is to one ideal ratio, ठीक है। क्विक की वन इज टू वन, करंट की टू इज टू वन, या आपको फिर आप कंपैरिजन कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद हम बहुत सारे सम करते हैं, डोंट वरी, समझ में आ जाएगा, नहीं भी समझ आया तो भी, क्योंकि ये तो था आइडेंटिफाई करने का, अब आइडेंटिफाई नहीं, घूम घूम के सारे नंबर्स निकालने हैं। चलो प्रैक्टिस के लिए तैयार हो जाओ। अब हम कर रहे हैं कुछ प्रैक्टिस क्विक रेशियो की। ऑब्वियसली प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो समझ कैसे आएगा, Sums की प्रैक्टिस करेंगे तो समझ में आएगा कि कैसे निकालना है। सी, ये पहला क्वेश्चन है, दिख रहा है करंट लाइबिलिटी है, करंट एसेट है, मतलब करंट रेशियो निकालनी है? नहीं, हमें क्विक रेशियो ही निकालनी है। बस क्या दे-, ध्यान देना है, करंट एसेट में से ये दो चीज़ें हमें हटानी है, as you can see above लिखा हुआ है ना, quick asset is equal to current asset minus inventory minus prepaid expense. ये ट्रेड रिसीवेबल माइनस मत कर देना प्लीज, ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी होती है, आपको उसे यूज नहीं करना है, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए क्विक एसेट निकालते हैं based on this formula only. Quick asset assets is equal to current assets कितनी है हमारी, 80,000 minus inventories 25,000 minus prepaid expense 5,000, मतलब कितना हो गया 50,000। Very good. Now formula क्या है, quick assets upon current liability, already current liability दिया हुआ है 50, तो मेरा आंसर क्या होगा, quick ratio is equal to 50,000 divided by 50,000। Formula already लिखा हुआ है ऊपर, इसलिए नहीं लिखा है दोबारा, आपको लिखना है हर सम में 1 बाय 1, दैट इज वन इज टू वन, ठीक है। फॉर्मूला नहीं लिखा मैंने क्योंकि ऊपर लिखा हुआ है, बार बार क्यों लिखने का, लेकिन आपको लिखना है, हर सम में लिखना है, ध्यान रखना। चलो नेक्स्ट देखते हैं, ये तो हो गया, इजी था। चलो नेक्स्ट, इन्वेंट्रीज दी हुई हैं 80,000, वर्किंग कैपिटल दिया है 2,40,000, करंट एसेट दिया है 4 लाख।
करंट एसेट में से इन्वेंट्री माइनस कर दे तो क्विक एसेट आ जाएगा, ठीक है। करंट लायबिलिटी कैसे निकालेंगे? फॉर्मूला याद है ना, working capital is equal to current asset minus current liability. मुझे करंट लायबिलिटी निकालनी है तो ये यहाँ चला जाएगा, ये यहाँ चला जाएगा, सिंपल है। Current liability is equal to current asset minus working capital. सही है, मुझे तो सही लग रहा है। चलो देखते हैं आंसर क्या आएगा। Current liabilities is equal to current asset कितना है, 4 लाख माइनस 2,40,000। ये हमारा करंट, ये हमारा वर्किंग कैपिटल है। तो बेसिकली इट इज 1,60,000। ये तो समझ आ गया हमें, करंट लायबिलिटी निकल गई हमारी। अब करंट एसेट में से इन्वेंट्री माइनस करनी पड़ेगी, प्रीपेड एक्सपेंस तो दिया नहीं है तो वही मान लेते हैं हम। तो हमारा quick asset is equal to quick asset is equal to quick assets is equal to current asset कितना है, 4 लाख अगेन माइनस इन्वेंट्रीज 80,000। चलो भाई डिवाइड कर लेते हैं, कितना आया, माइनस कर लेते हैं, सॉरी डिवाइड क्या कर रहे हैं हम, 0 0 0 2 3, 3,20,000। अब क्या करें, रेशियो निकाल लेते हैं। रेशियो के लिए formula quick asset upon current liability, simple है, 3,20,000 डिवाइडेड बाय 1,60,000। इजी हो गया ये तो, कैलकुलेशन वाइज भी टू इज टू वन। समझ आया कैसे करना है? वर्किंग कैपिटल दिया है, एक करंट एसेट या करंट लायबिलिटी दिया है, तो बहुत ईजी है, इस तरीके से आप निकाल सकते हो। फिर बाकी वाले काम पे आप काम कर लो, ठीक है। दिस वन डन। चलो नेक्स्ट आ जाते हैं। करंट लायबिलिटी दी है 3 लाख, करंट रेशियो दी है थ्री इज टू वन। हम्म, हम्म, ठीक है, इससे हम करंट एसेट निकाल सकते हैं। चलो लिक्विड रेशियो दी है 1, इन्वेंट्री निकालनी है। 1 का मतलब होता है बेसिकली वन इज टू वन, ये ध्यान रखना, दिस इज वन इज टू वन, ये ध्यान रखना है। 1 दिया हो 3 दिया हो तो इज टू वन ही होता है वो। इन्वेंट्रीज हमें निकालनी है। चलो पहले तो हम क्या करें, पहले हम लिखते हैं current ratio is equal to current asset upon current liability, ठीक है। तो ये हो गया मेरा 3 by one is equal to current asset तो दी नहीं है, छोड़ दो, करंट लायबिलिटी तो दी है 3 लाख। अब आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन तो करना आता है ना, this is equal to this, this is equal to this. इसका मतलब करंट एसेट हमारी डायरेक्टली निकल जाएगी 3 लाख इंटू 3, 9 लाख। तो हमारा करंट एसेट आ चुका है, 9 लाख आया। नाउ करंट एसेट तो ये है, चलो करंट लायबिलिटी भी आ चुकी है, हमें निकालनी है क्विक एसेट्स। क्या निकालनी है? क्विक एसेट्स। देखें, quick ratio is equal to quick asset upon current liability. ये रेशियो कितनी है? One by one is equal to quick asset divided by current liability 3 lakh. Again कितना आया मेरा quick asset? Quick asset is equal to 3 lakh. Current asset और क्विक एसेट का डिफरेंस क्या होता है? करंट एसेट और क्विक एसेट का डिफरेंस क्या होता है? इन्वेंट्री एंड प्रीपेड एक्सपेंस, क्योंकि वही माइनस कर रहे हैं, है ना। यहाँ पे इन्वेंट्री निकालना है तो इन दोनों को माइनस कर देते हैं, simple. Current asset minus quick asset, इसमें हम लेस कर देंगे ये दोनों को, तो हमारा आ जाएगा inventories. Inventories is equal to 9 lakh minus 3 lakh, answer is 6 lakh. Correct. तो ये हमारा, हमारा आंसर आ गया। Current ratio, current asset upon current liability three is to one is equal to current asset नहीं दी हुई है, करंट लायबिलिटी दी हुई है 3 लाख। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से पता चला करंट एसेट हमारा 9 लाख हो गया। सेम क्विक एसेट भी निकाल लिया हमने, वो 3 लाख आ रहा है। दोनों के बीच का गैप क्या है? इन्वेंट्रीज, तो हमारा निकल गया इन्वेंट्रीज। तो इस तरीके से हम Sums करें, कुछ और भी करेंगे, डोंट वरी, प्रैक्टिस जितनी हो सके उतनी करनी है, तुम्हें भी मैं भी करवाऊंगी, डोंट वरी। अब हम कर रहे हैं दो और नए सम, ठीक है, उसी प्रैक्टिस में वही लिक्विड रेशियो, क्विक रेशियो या एसेट टेस्ट रेशियो, जो भी बोलो। यहाँ देखो ये थोड़ा सा अलग है, दो रेशियो ऑलरेडी दे दिए हमें, करंट रेशियो दे दिए four point five is to one, liquid ratio दे दिए three is to one, inventories दे दिए 3 लाख। अब हमें ये बात पता है कि जो न्यूमरेटर है इन दोनों का वो करंट एसेट और क्विक एसेट है। आप जब भी ये चीज़ ध्यान रखना, कभी भी आप रेशियो फॉर्म में किसी भी चीज़ को यूज़ करते हो तो मतलब वो कैंसिल होके आया, बहुत सारे ये लास्ट अमाउंट है, मतलब इससे ऊपर और कैंसिल नहीं हो सकता था, ठीक है। तो इसका मतलब इसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ, current ratio is equal to four point five x divided by x, one x basically, उसको मैं एक्स ही लिख सकती हूँ क्योंकि वो कुछ, कुछ ना कुछ कट कर तो आया है, मुझे उस अमाउंट पे जाना है, इसीलिए मैं उसको एक्स लिख रही हूँ अभी के लिए। नहीं लिखना है इट्स ओके, आप कोई और, अ, एल्जेब्रिक भी यूज़ कर सकते हो, वाई जेड जो भी आपका मन करे वो, ठीक है। क-, अगर यही चीज़ करंट रेशियो को मैंने लिखा है four point five x upon one x, same way मैं लिक्विड रेशियो को भी लिख सकती हूँ three x upon one x, जिसको मैं एक्स ही लिखूंगी अकॉर्डिंग टू द मैथ्स, ये वन वन नहीं लिखते हैं। तो four point five x divided by x, three x divided by x. अब मुझे पता है ये फोर पॉइंट फाइव एक्स क्या है, करंट एसेट है, ये थ्री एक्स क्या है, क्विक एसेट है, है ना। ये चीज़ तो हमें पता ही है। यहाँ पे हमें पता है कि इस फॉर्मूला में जो लिक्विड रेशियो का जो फॉर्मूला है उसमें हमेशा न्यूमरेटर पे क्विक एसेट आता है और करंट वाले में करंट एसेट आता है। मतलब अगर मुझे इन्वेंट्रीज निकालनी है तो गैप क्या है, करंट रेशियो का current asset, see current एसेट्स माइनस, इसमें से माइनस करें अगर हम क्विक एसेट, क्विक एसेट्स, so it will be inventories only, inventories only, ठीक है। तो क्या आ रहा है, यानी कि करंट एसेट मैं देख रही हूँ ये 4.5x minus 3x is equal to inventory तो दिया हुआ है, it's clearly given here, 3 lakh लिख देते हैं, 3 लाख, तो हमको समझ में आएगा ये x क्या है, मतलब करंट लायबिलिटी क्या है। मेरे पास करंट लायबिलिटी डायरेक्टली आ जाएगी, वो x ही है, फिर करंट एसेट तो निकाल ही सकते हैं। चलो 1.5x is equal to 3 lakh. अब x कैसे निकालोगे, 3 लाख डिवाइडेड बाय 1.5 है ना। अब इसको प्रॉपरली सॉल्व करते हैं, 3 लाख डिवाइडेड बाय 15 इंटू 10, क्योंकि ये पॉइंट हटाया तो ऊपर 10 चला गया, 2 3 कैंसिल हो गया, 1 1 इंटू 2 यानी कि 2 लाख हो गया मेरा। X is equal to 2 lakh which is my current liability, यही मेरी करंट लायबिलिटी है। तो करंट लायबिलिटी तो आ चुकी है मेरी x। तो अगर आप इसे करंट लायबिलिटी यहाँ पे x है मेरी क्या है 2 लाख, और मुझे निकालना है करंट एसेट, ये करंट एसेट, तो करंट एसेट क्या होगा 4.5 इंटू 2, सिंपल है। तो मैं यहाँ लिखती हूँ, और कुछ निकालना है निकाल लेते हैं यहाँ पे, हम्म, 4.5 इंटू 2 लाख कितना आएगा, कैलकुलेट, 9 लाख। ये 9 लाख क्या है मेरा current assets. Same way 3 into 2 lakh, क्योंकि 3 था मल्टीप्लिकेशन में वहां पे क्विक के साथ, इट विल बी 6 लाख। तो मेरा ये आ गया, मेरा ये क्या हुआ क्विक एसेट, ये क्विक एसेट आ गया, ये करंट एसेट आ गया, ये करंट लायबिलिटी आ गया। तो इसको आराम से देखकर कर लो, ओके। फिर नेक्स्ट करते हैं। अब हम बात करें ये वाले सम की, ठीक है। वर्किंग कैपिटल दिया है 6 लाख, करंट रेशियो दिया है 2.5:1, कैलकुलेट करना है current liability, current asset, quick ratio, assuming inventory is 4 lakh. चलो पहले तो करंट रेशियो का फॉर्मूला क्या है, क्या है formula? Current ratio is equal to current asset upon current liability, ठीक है। 2.5x अपॉन एक्स जो भी हम कर रहे थे यहाँ पे, है ना, that we were doing, okay. अच्छा, वर्किंग कैपिटल क्या होती है? Working capital, working capital is equal to current asset minus current liability, सही है। तो ये 6 लाख is equal to current asset क्या है? 2.5x। अब पता तो है नहीं है क्या, लेकिन हाँ हमें इसका, अ, रेशियो फॉर्म में पता है कितना है, ये x ही है current liability. So it is 1.5x is equal to 6 lakh. चलो ये तो फॉर्मूला से आप निकाल सकते हो, x is equal to 6 lakh divided by 1.5 which is equal to 6 lakh divided by 15 into 10, मतलब ये 4 से कट गया, 40,000 into 10, 4 लाख। तो मतलब हमारा क्या आया, 4 लाख एक्स आया। एक्स क्या है? करंट लायबिलिटी, मतलब मेरी आ गई current liabilities is equal to 4 lakh. ये मेरा 4 लाख आ चुका है। एक पार्ट तो समझ आ गया, ये चीज़ तो निकल गई। करंट एसेट क्या है हमारी? करंट एसेट्स क्या है हमारी करंट एसेट? 2.5x, यानी कि 2.5 इंटू एक्स क्या है? 4 lakh only. This is 4 lakh, multiply करो, 4 इंटू 2 8 हो गया, उसका आधा, 4 का आधा कितना है? 2, 2 उसमें ऐड कर दो, तो दिस विल बी 10 लाख। समझो 2 से पहले मल्टीप्लाई किया, 8 हो गया, 0.5 मतलब इसका आधा 2 लाख, तो उसमें ऐड कर दो 10 लाख हो गया हमारा, आ गया करंट एसेट ऑल्सो। अब क्विक रेशियो निकालनी है, मतलब उसके लिए मुझे क्या चाहिए? क्विक एसेट्स। उसके लिए क्या चाहिए? करंट एसेट माइनस इन्वेंट्रीज, है ना, current asset minus inventories. Current asset कितनी है? 10 लाख। 10 लाख में से कितना माइनस करेंगे इन्वेंट्री? 4 लाख। गुड। कितना आंसर आया? 6 लाख। अगेन गुड। चलो अब क्विक रेशियो का फॉर्मूला क्या है? ऊपर ही तो लिखा है, है ना। क्विक रेशियो का फॉर्मूला क्या है? ये quick asset upon current liability. Hmm, so 6 lakh divided by we have 4 lakh, 6 lakh divided by 4 lakh which is 3 by 2। 3 by 2 को हम कैसे करेंगे? 1.5 is to 1। तो दिस इज माई आंसर। सो मेरे आंसर क्या हुए? ये 6 लाख तो हमारा क्विक एसेट था, ठीक है, ये हमारा करंट एसेट था 10 लाख, ये हमारा लायबिलिटी था, तो यहाँ पे हमारा आंसर आया। जो वो, वो क्वेश्चन कर रहे थे उसमें भी जो आंसर्स देख लो प्रॉपरली कैसे लिखे हुए हैं हमने। ये हमारा करंट लायबिलिटी है, इधर 9 लाख हमारा करंट एसेट आया, इधर 6 लाख हमारा क्विक एसेट आया। ठीक है, ध्यान रखना है, क्विक एसेट में 3 से मल्टीप्लाई किया है, करंट एसेट में 4.5 से मल्टीप्लाई किया है, कुछ नहीं है, बस जो आंसर आया उसको 4.5 से मल्टीप्लाई कर दिया तो आपका आ जाएगा करंट एसेट, 3 से मल्टीप्लाई कर दिया तो क्विक एसेट, उसमें कुछ चेंज नहीं है। यहाँ भी वैसा ही कुछ है तो, लेकिन हमें इसे प्रॉपरली दिखाना पड़ेगा। See how we are doing. तो आप भी प्रॉपरली लिखो, आराम आराम से करो, सब आंसर्स आ जाएंगे। अब हम करें एक नया सम जिसके अंदर बहुत सारी आइटम्स है, बैलेंस शीट से उठाई हुई है बेसिकली, लेकिन current asset, current liability, quick asset कुछ भी डायरेक्ट नहीं दिया हुआ है। सबसे पहले देखते हैं टोटल डेप्ट। ये मैंने आपको बताया था पहले क्वेश्चन में जब हमने करंट रेशो की थी। टोटल डेप्ट होता है is equal to non current liability plus current liability, ये चीज़ ध्यान रखनी है। टोटल डेप्ट होता है non current liability plus current liability. Total asset is equal to total liability also, ये तो हमको पता ही है, बैलेंस शीट के दोनों टोटल बराबर होते हैं। ठीक है, fixed assets, non current investments, long term loans and advances, word advances आ गया मतलब ये एसेट है। तो ये सारा, ये तीनों के तीनों पार्ट देखा जाए तो ये क्या है, नॉन करंट एसेट्स, ये नॉन करंट एसेट्स हैं। टोटल एसेट में से अगर मैं नॉन करंट एसेट को माइनस कर दूं, याद करो वो बैलेंस शीट का वापस से सारा स्ट्रक्चर मैं एक बार दोबारा बता देती हूँ, जो बैलेंस शीट का स्ट्रक्चर था, non current liability plus current liability plus share holders fund is equal to total liability. ठीक है, same way current asset, non current asset, non current asset plus current asset is equal to total asset, जो बराबर है। तो ये हमें दिमाग में रखना ही रखना है। ये तीनों हमारे नॉन करंट एसेट्स हैं, ये लॉन्ग टर्म डेप्ट्स है, यानी कि इसके अंदर सॉरी सारे डेप्ट्स है, नॉट लॉन्ग टर्म ओनली, तो इसमें नॉन करंट भी आ जाता है और करंट भी आ जाता है। ये टोटल एसेट है। मैं टोटल एसेट में से ये सारी चीज़ माइनस कर दूँ तो ऑटोमेटिकली मुझे करंट एसेट मिलता है, मतलब मेरा वे क्या है करंट एसेट निकालने का। See, current assets is equal to total assets minus non current assets. Non current asset जो हमने ये तीनों लिखे हैं, दीज थ्री। ठीक है, टोटल एसेट कितने हैं हमारे, दैट इज 16 लाख, okay, minus non current assets कितने हैं, इन तीनों को हम प्लस करेंगे, ब्रैकेट में 6 lakh plus 1 lakh, again plus 1 lakh, okay. Now this is 6 plus 1 7, 7 plus 1 8, 16 minus 8 8, so this is 8 lakh. तो हमारा करंट एसेट तो आ गया है 8 लाख। अब करंट लायबिलिटी ढूंढते हैं, चलो करंट लायबिलिटी ढूंढे। Long term borrowings, long term provisions, हम्म, सब लॉन्ग टर्म है, यानी कि ये लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म की अगर मैं देखूं तो ये दोनों मिलाकर मेरा यहाँ पे जो हमने ये बात की है non current liability current liability, ये नॉन करंट लायबिलिटी बन जाएगा This is non current liability, ये दोनों को लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म है। ये वाले में क्या है, टोटल डेप्ट में long term and short term, तो लॉन्ग टर्म तो दोनों दिए हैं। लॉन्ग टर्म टोटल करके मैं इसमें से माइनस कर दूं टोटल डेप्ट में तो मेरे को करंट लायबिलिटी मिल जाएगा। So here current liabilities is equal to total debts, total debts ये जो दिया हुआ है minus non current liabilities which is this, these two दिख रहा है। यहाँ पे टोटल डेप्ट्स कितने हैं, twelve lakh, twelve lakh minus bracket में four lakh and again another one four lakh, जो यहाँ पे दिख रहा है साफ लॉन्ग टर्म प्रोविजंस, ये दोनों को हमने ऐड कर दिया, ये नॉन करंट लाइबिलिटीज है दोनों, तो हमारा ट्वेल्व माइनस एट फोर लाख हो गया हमारा करंट लाइबिलिटी। अब हम निकालते हैं अपनी रेशियो। करंट एसेट आ चुकी है, करंट लाइबिलिटी आ चुकी है, तो हमको क्या निकालना है, करंट रेशियो भी निकालना है, क्विक भी निकालना है। चलो पहले निकाल लेते हैं, क्या हम निकालते हैं करंट रेशियो। चलिए करंट रेशियो निकालते हैं। Current ratio is equal to current asset that is eight lakh divided by current liability that is four lakh. आ गया हमारा टू इज टू वन, ये तो हो गया प्रॉपर डन। अब हम बात करते हैं क्विक रेशियो की, ठीक है। क्विक में क्या करते हैं, करंट एसेट में से इन्वेंट्री माइनस करते हैं। Do we have inventory here? Yes of course, ये दिख रहा है वन लाख नाइन्टी। साथ में प्रीपेड एक्सपेंस भी है, ये भी हम माइनस करते हैं, हमें पता ही है करंट एसेट के अंदर से ये दोनों हम माइनस करेंगे। So quick ratio is equal to eight lakh, ये मेरा क्या है, current asset minus one lakh ninety thousand that is inventory minus ten thousand, ये दोनों ही चीज माइनस हो रही हैं, डिवाइडेड बाय हमारा लाइबिलिटी कितना है, फोर लाख, फोर लाख। चलो एट लाख माइनस टू लाख हो गया सीधा सीधा, वन लाख नाइन्टी भी माइनस कर रहे हो, टेन भी माइनस कर रहे हो, तो टू लाख माइनस हो गया, that is six lakh divided by four lakh, that means three by two, that means one point five is to one. निकल गए हमारे रेशियोज, परफेक्ट। चलो ध्यान रखो, ऐसा कुछ दिया है, जो भी आपका टोटल वाला पार्ट दिया है उसको, उसको बाइफर्केशन, उसको, अ, डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करो, उसका डिटेल निकालने की कोशिश करो। जैसे टोटल डेप्ट होता है non current liability plus current liability, तो वो समझना है। ये तीनों को प्लस करके हमें नॉन करंट एसेट मिल जाती है। नीचे ये दोनों को प्लस करके, ये long term borrowings, long term provisions, ये दोनों को हमारा प्लस करेंगे तो नॉन करंट लाइबिलिटी मिल जाएगी। तो मैं यहाँ नॉन करंट लाइबिलिटी दोनों को प्लेस कर दूँ तो मेरा करंट लाइबिलिटी ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। ठीक है, इन्वेंट्री, प्रीपेड एक्सपेंस हमें चाहिए ही क्योंकि हमें क्विक एसेट पे पहुंचना है, माइनस करना है। तो पहले हमने निकाला करंट एसेट, फिर हमने निकाला करंट लायबिलिटी, बहुत ईजी है निकालने के लिए। फिर हमने ये रेशियो निकाली। अब करंट एसेट में से ये दो चीज़ें जो दी हुई हैं लास्ट में माइनस कर दी and we got our quick ratio. समझ आया? तो एक एक चीज़ को बहुत डिटेल से देखो कि जो चीज़ टोटल में दी है उसको हम कैसे डिटेल में तोड़ सकते हैं ताकि हम अपने वाले डिज़ायर्ड आइटम पे पहुंच पाएँ। ठीक है, तो हमें ये समझना पड़ेगा कि मैं क्या चीज़ इसमें प्लस करूँ, क्या चीज़ माइनस करूँ जिससे मैं उस पर्टिकुलर चीज़ पे पहुँच पाऊँ। उसके लिए हमेशा बैलेंस शीट का स्ट्रक्चर और ये आइटम्स का जो मेन डिटेल है वो याद करना बहुत ज़रूरी है। कोशिश करो, करते रहो, प्रैक्टिस करोगे तो ऑटोमेटिकली आ जाएगा, डोंट वरी।